हेलो, जय हिंद दोस्तों, मैं शुभम आपका स्वागत करता हूं आपके अपने इस यूट्यूब चैनल shubham e classes में। आज की हमारी क्लास आर्मी अग्निवीर स्पेशल 2022 की होने वाली है, जिसके अंदर हम जीके और जीएस के mix top 30 very very important question discuss करने वाले हैं। ये सभी प्रश्न आपके आर्मी की पिछली परीक्षाओं से संबंधित हैं, बार-बार पूछे जा चुके हैं और आगे भी आने का चांस 100% है। मैं उम्मीद करूंगा सेशन आपको ज़रूर हेल्पफुल लगेगा। चलिए अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। तो देखिएगा, प्रश्नों की संख्या टोटल 30 है और मैं आपको टारगेट दे रहा हूं 25 प्लस क्वेश्चन राइट करने का। पहला क्वेश्चन है आपके सामने स्क्रीन पर, इस प्रश्न का आंसर करिए। सीमा सुरक्षा बल की स्थापना कब हुई? और देखिए, आप सभी डिफेंस की तैयारी कर रहे हैं और अगर आप सभी को ये वाला क्वेश्चन नहीं आता तो ये बहुत गलत बात है। आपको इस क्वेश्चन का आंसर पता होना चाहिए। बीएसएफ की स्थापना कब हुई? तो ध्यान रखिएगा, 1 दिसंबर 1965 को बीएसएफ की स्थापना हुई थी। जिन्होंने भी ऑप्शन सी को आंसर किया है उन सभी का आंसर बिल्कुल राइट है। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए, गरबा किस राज्य का प्रमुख लोक नृत्य है? Super important question. Garba is the main folk dance of which state? Kerala, Karnataka, Gujarat या फिर आंध्र प्रदेश? क्या आंसर करोगे? जल्दी से आंसर करिए। तो देखिएगा, गरबा गुजरात का प्रमुख लोक नृत्य है। इसके साथ एक और लोक नृत्य है जो अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, इट इज डांडिया। डांडिया और गरबा दोनों ही गुजरात के प्रमुख नृत्य में से एक हैं। थर्ड नंबर क्वेश्चन देखिए जी सामने, अफगानिस्तान की राजधानी का नाम क्या है? Super important. What is the name of the capital of Afghanistan? Dhaka, Thimphu, Kabul या फिर इस्लामाबाद? एग्जाम में हमेशा राजधानियों और मुद्रा से यानी कि करेंसी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है। इन दोनों में से एक क्वेश्चन हमेशा एग्जाम में बनता है। तो जितने भी आपके पड़ोसी देश हैं या फिर टॉप 15-20 इंपॉर्टेंट कंट्रीज, उन सभी की कैपिटल पता होनी चाहिए। अफगानिस्तान की जो कैपिटल है वो काबुल है, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। ढाका पता होना चाहिए, बांग्लादेश की राजधानी है, बांग्लादेश की कैपिटल। थिम्पू जो है भूटान की राजधानी है, ये भी आपको पता होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 4, निम्न में से कौन सी पुस्तक रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा लिखी गई? Which of the following books was written by Rabindranath Tagore? Option है Jungle Book, Gitanjali, Good Earth, Guide.
देखिए ये क्वेश्चन आपको पहले करवा चुके हैं इस टाइप से कि 1913 में रविंद्रनाथ टैगोर को पुस्तक गीतांजलि के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था। ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। गीतांजलि पुस्तक रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा लिखी गई है। क्वेश्चन नंबर फाइव आंसर करिए। करो या मरो का नारा महात्मा गांधी ने किस आंदोलन में दिया? In which movement Mahatma Gandhi gave the slogan of do or die? सविनय अवज्ञा आंदोलन, असहयोग आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन, उपयुक्त में से कोई नहीं। करो या मरो का नारा किसने दिया है? महात्मा गांधी ने दिया है और यह भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान दिया था। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। अब एग्जाम में क्वेश्चन बनता है भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ? तो ध्यान रखिएगा 8-9 अगस्त 1942। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? International women day is celebrated on which date? जल्दी से आंसर करिए, 30 जनवरी, 24 मई, 8 मार्च या फिर 28 अप्रैल। क्या आंसर करेंगे? अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च को मनाते हैं। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा। Seven number question, Shiv Kumar Sharma किस वाद्य यंत्र से संबंधित हैं? सितार, संतूर, तबला या फिर शहनाई। Shiv Kumar Sharma is related to which musical instrument? Option B correct answer रहेगा। शिव कुमार शर्मा संतूर नामक वाद्य यंत्र बजाते हैं। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, ईरानी ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? Very very static GK question sports वाले चैप्टर से। Irani trophy is related to which sport? Option D जो आंसर दे रहे हैं क्रिकेट, उनका आंसर राइट है। क्वेश्चन नंबर नाइन, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? Where is Bandhavgarh national park located? Karnataka, Kerala, Sikkim, Madhya Pradesh. Bandhavgarh राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में है। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर दस है आपके सामने स्क्रीन पर। श्रीनगर निम्न में से किस नदी के किनारे अवस्थित है? ब्रह्मपुत्र, कृष्णा, गंगा या फिर Jhelum. Srinagar is situated on the banks of which of the following rivers?
तो श्रीनगर जो है यह झेलम नदी के किनारे स्थित है। ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है सामने स्क्रीन पर, जल्दी से इसका आंसर करिए, जल्दी से आंसर करिए। खानवा का युद्ध किसके बीच लड़ा गया? औरंगजेब और बैरम खान, बाबर और राणा सांगा, शेर शाह और हुमायूं, महाराणा प्रताप और अकबर। खानवा का युद्ध कब हुआ था? 1527 में। किसके बीच लड़ा गया? बाबर और राणा सांगा के बीच में। ऑप्शन बी यहाँ पर बिल्कुल परफेक्ट आंसर है। बारह नंबर क्वेश्चन, निम्न में से किसके द्वारा विद्युत बल्ब का आविष्कार किया गया? Who among the following invented the electric bulb? J J Thomson, Waterman, Wright बंधु या फिर थॉमस एल्वा एडिसन। विद्युत बल्ब का आविष्कार किसके द्वारा किया गया? Option D Thomas Alva Edison जो आंसर करेंगे उनका आंसर बिल्कुल राइट है। जे जे थॉमसन पता होना चाहिए। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की है? जे जे थॉमसन ने। क्लियर है सभी को? बॉल पेन का आविष्कार किसने किया है? वाटरमैन ने। क्वेश्चन नंबर आपके सामने तेरह है स्क्रीन पर। सोडियम हाइड्रोक्साइड किसका रासायनिक नाम है? Sodium hydroxide is the chemical name of. तो जो भी ऑप्शन डी को आंसर करेंगे कास्टिक सोडा, उनका आंसर करेक्ट है। सोडियम हाइड्रोक्साइड कास्टिक सोडा का रासायनिक नाम है। चौदह नंबर क्वेश्चन है जी आपके सामने स्क्रीन पर, आंसर करिए जल्दी से। वे पदार्थ जिनका परमाणु भार समान तथा परमाणु क्रमांक भिन्न भिन्न हो क्या कहलाते हैं? What are the substance whose atomic weight is the same and atomic number is different? समस्थानिक, समभारिक, समन्यूट्रॉनिक या फिर उपरोक्त सभी। वे पदार्थ जिनका परमाणु भार समान तथा परमाणु क्रमांक भिन्न हो समभारिक कहलाते हैं। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, मरास्मक रोग किसकी कमी से होता है? सुपर इंपॉर्टेंट, एग्जाम में पूछा जाएगा। विटामिन, इंसुलिन, टॉक्सिन या फिर प्रोटीन। देखिए मरास्मस रोग है और एक और होता है क्वाशियोरकर रोग। ये मुख्यतः बच्चों में होने वाले रोग हैं और मुख्यतः प्रोटीन की कमी के कारण होते हैं। ऑप्शन डी राइट आंसर है जी।
चलिए 16 नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। मुगल साम्राज्य का आरंभ किस युद्ध से हुआ था? ऑप्शन सारे आपके सामने स्क्रीन पर हैं, समय चाहिए तो सेशन को रोक सकते हैं। क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला क्वेश्चन है, मुगल वंश की स्थापना किसने की थी? बाबर ने की थी। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनता है। और मुगल साम्राज्य का आरंभ बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच, ध्यान रखिएगा, 1526 में पानीपत की पहली लड़ाई हुई थी, जिस युद्ध में इब्राहिम लोदी हार गया था और वहां से मुगल वंश की स्थापना हुई थी। तो यानी कि पानीपत की जो पहली लड़ाई है, इसके बाद मुगल साम्राज्य का आरंभ शुरू हुआ था। 17 नंबर क्वेश्चन देखिए, जापान की मुद्रा का नाम क्या है? What is the name of the currency of Japan? क्या रुपया, डॉलर या फिर येन? जापान की मुद्रा का नाम क्या है? तो ध्यान रखिएगा, जापान की मुद्रा जापानी येन। कौन सा ऑप्शन है? ऑप्शन डी आपका है बिल्कुल करेक्ट। 18 नंबर देखिए, ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? The Jnanpith award is given in which field? साहित्य, संगीत, फिल्म या फिर खेलकूद। पुरस्कारों से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट प्रश्न और फैक्ट हैं आपको आने ही चाहिए। ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है जी। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 19 आपके सामने है, संगमरमर चट्टानें किस श्रेणी में आती हैं? Marble falls under which category of rocks? आग्नेय, अवसादी, कायांतरित या फिर तलछट। आंसर मैच करिए। क्या सभी ने ऑप्शन सी को आंसर दिया है? मेटामॉर्फिक। संगमरमर जो है कायांतरित चट्टान है। 20 नंबर क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन एक सदिश मात्रा नहीं है? Which of the following is not a vector quantity? त्वरण, विद्युत धारा, बल या फिर संवेग। निम्नलिखित में से कौन सी एक सदिश राशि नहीं है? ऑप्शन बी करेक्ट आंसर रहेगा। विद्युत धारा क्या है? वेक्टर क्वांटिटी नहीं है, स्केलर क्वांटिटी है, अदिश राशि है। 21, मोनाजाइट किस धातु का प्रमुख स्रोत है? Monazite is the main source of which metal? लोहा, तांबा, थोरियम, क्रोमियम।
मोनाजाइट थोरियम का अयस्क है जी। क्या सभी ऑप्शन सी को आंसर दे रहे हैं? इसी प्रकार लोहे का अयस्क क्या है? हेमेटाइट है। हेमेटाइट जो अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। तांबे का अयस्क क्या है? क्यूप्राइट है, यह भी एग्जाम में पूछा जाता है, ये ध्यान रखिएगा। 22 नंबर क्वेश्चन देखिए, अमजद अली खान किससे संबंधित हैं? शहनाई वादन से, तबला वादन से, सरोद या फिर कथक नृत्य। Which whom with whom is Amjad Ali Khan related? Amjad Ali Khan sarod वादन से संबंधित हैं। क्या सभी ने ऑप्शन सी को आंसर दिया है? 23 नंबर क्वेश्चन देखिएगा आपके सामने, हर्षवर्धन को किसने पराजित किया था? Who defeated Harshavardhana? Option सामने स्क्रीन पर अवेलेबल हैं जी, जल्दी से आंसर करिए। हर्षवर्धन को पुलकेशिन सेकंड ने पराजित किया था, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। अच्छा, एक और क्वेश्चन हर्षवर्धन से बहुत रिलेटेड है कि हर्षवर्धन के समय में कौन सा चीनी यात्री भारत आया था? तो ध्यान रखिएगा, हेनसांग हर्षवर्धन के समय में भारत आया था। क्वेश्चन नंबर 24 देखिए, पृथ्वी के किस भाग पर जी का मान अधिकतम होता है? भूमध्य रेखा पर, ध्रुवों पर, मकर रेखा पर या फिर कर्क रेखा पर? Which part of the earth has the maximum value of G? तो पृथ्वी के किस भाग पर, ध्रुवों पर जी का मान सर्वाधिक होता है? 25 नंबर प्रश्न, किस अंग को आरबीसी का कब्रिस्तान कहा जाता है? Which organ is called the graveyard of RBC? प्लीहा, यकृत, हृदय, वृक्क। देखिए, सबसे पहला आपको पता होना चाहिए आरबीसी का निर्माण कहाँ होता है। इसका होता है मतलब रेड ब्लड सेल्स, लाल रक्त कणिकाएं। सबसे पहले इसका आंसर अभी करिए कमेंट बॉक्स में, आरबीसी का निर्माण कहाँ होता है, जल्दी। देखिए, अस्थि मज्जा यानी कि बोन मैरो बोलते हैं इंग्लिश में, अस्थि मज्जा में आरबीसी का निर्माण होता है और मृत्यु जो है स्प्लीन यानी कि प्लीहा में होती है। ऑप्शन ए करेक्ट है, इसीलिए प्लीहा को आरबीसी का कब्रिस्तान कहते हैं। आरबीसी का कार्यकाल लगभग 120 दिन तक होता है, ये भी इंपॉर्टेंट है। 26 नंबर क्वेश्चन देखिएगा, ग्रीनोकाइट किस धातु का अयस्क है? Cadmium, gallium, calcium, germanium.
इंग्लिश में थोड़ी सी टाइपिंग मिस्टेक है। ग्रीनोकाइट जो है यह कैडमियम का अयस्क है, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। चलिए 27 नंबर की तरफ चलते हैं। आपका जनरल जीके से, छत्रपति शिवाजी महाराज किस वंश के शासक थे? सुपर इंपॉर्टेंट। नंद वंश, हर्यक वंश, मौर्य वंश, मराठा वंश। और अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है तो एक लाइक ज़रूर करिएगा। अगर आपका कोई फ्रेंड आर्मी अग्निवीर अग्निपथ योजना की तैयारी करता है उसे हमारा चैनल ज़रूर शेयर करेंगे। और यदि आपको लगता है हमारा चैनल आपके लिए हेल्पफुल है और आप इस हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी ज़रूर दबाइएगा। छत्रपति शिवाजी महाराज मराठा वंश से संबंधित थे, option D right answer. 28 number देखिए, भारत की कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना कब हुई थी? When was the Communist Party of India established? क्या आंसर करेंगे? जल्दी से आंसर करिए, आंसर मैच करिए। ऑप्शन बी 1925, जिन्होंने आंसर दिया है उनका आंसर करेक्ट है। 29 है आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन एक अर्धचालक है? Which of the following is a semiconductor? Phosphorus, लकड़ी, सिलिकॉन, जल। तो यहाँ पे ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है, सिलिकॉन जो है यह अर्धचालक है, ध्यान रखिएगा। जिन्होंने ऑप्शन सी को आंसर दिया है उनका आंसर करेक्ट है जी। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर 30 है आज का लास्ट क्वेश्चन, और ये वाला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 30, ये ही आपको आज होमवर्क के लिए मिलेगा। ये अलग से क्वेश्चन नहीं है आज होमवर्क का, यही क्वेश्चन नंबर 30 आपको होमवर्क के लिए दे रहा हूँ। मनसबदारी प्रथा किसके द्वारा लागू की गई? अकबर, शाहजहां, जहांगीर या फिर बाबर? मनसबदारी सिस्टम वाज इंप्लीमेंटेड बाय। और ये भी कमेंट करिएगा कि कब लागू की गई। क्वेश्चन एक ही है, दो अलग-अलग टाइप के हो गए। मनसबदारी प्रथा कब और किसने लागू की, इन दोनों का आंसर कमेंट बॉक्स में चाहिए। कल की क्लास में इसको डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों ये थे आपके जीके और साइंस के mix top 30 very very important question. बताइएगा आज की क्लास कैसी लगी, हमारा पढ़ाया हुआ आपको कैसा लगता है। कमेंट बॉक्स में सभी को अपना स्कोर कमेंट करना है। चलिए फिर मिलते हैं कल किसी और अच्छे सेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।